Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो गाइज़ आज हम बात करने वाले हैं राजा महेंद्र प्रताप सिंह राज्य विश्वविद्यालय अलीगढ़ यूजी पीजी मतलब ऑड सेमेस्टर फर्स्ट थर्ड और फिफ्थ सेशन 24 और 25 के एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में। फिर से क्या हो रहा है यूनिवर्सिटी में, सारी चीज़ें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। और जो भी फ़िलहाल रनिंग में यूनिवर्सिटी में चल रहा है, इसका इम्पेक्ट आगे आप लोगों पर क्या पड़ेगा या फिर यूनिवर्सिटी में क्या चल रहा है, इसको हम अच्छी तरीके से इस वीडियो में जानेंगे। ठीक है, अब देखो एग्ज़ाम पैटर्न नहीं हो गया, ये खिचड़ी बन चुकी है यहाँ पर अब आप लोगों के लिए। ठीक है, और स्टूडेंट्स का कहीं भी किसी को कोई भी ख्याल नहीं है। ठीक है, एग्ज़ाम स्टार्ट होने में एक डेढ़ महीना ही बचा है और बच्चे अभी तक परेशान हैं स्टिल के एग्ज़ाम पैटर्न एक्चुअली में होगा क्या। तो कहीं ना कहीं फॉल्ट है यूनिवर्सिटी का, यूनिवर्सिटी से जुड़े हुए सदस्यों का। ठीक है, तो इतनी चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखनी चाहिए। एग्ज़ाम पैटर्न पर इतनी मतभेद कर रहे हो आप लोग। सिंपल ये है, अगर एक बार ऑब्जेक्टिव होता है तो करवा दो, अगर नहीं होता है तो डिस्क्रिप्टेड करवा दो, बट एटलीस्ट क्लियर तो करो चीज़ें। ठीक है, तो चलिए मैं आपको इस वीडियो में आगे बताने वाला हूँ और आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा इस वीडियो को आप लोग शेयर कर देना। ठीक है, और वीडियो को लाइक कर देना, थोड़ा सपोर्ट दिखाओगे तभी पॉसिबल हो पाएगा आप लोगों के लिए मेरी आवाज़ उठाना। ठीक है, अदरवाइज़ नहीं हो पाएगा। तो वीडियो को सपोर्ट करना और शेयर वगैरह कर देना हर जगह। ठीक है, अब यहाँ पर हम बात करेंगे एग्ज़ाम पैटर्न के रिगार्डिंग क्या होगा, है ना, क्या चल रहा है यूनिवर्सिटी में और इन सब में स्टूडेंट्स का या फिर स्टूडेंट्स की क्या गलती। ठीक है, वही है। अब यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि विश्वविद्यालय प्रशासन मतलब यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन और शिक्षक संघ, जिसको हम रमपुटा कह देते हैं, ठीक है, टीचर्स यूनियन। ठीक है, अब यहाँ पर ऐसा समझ जाओ, वर्सेस बनाम हो गए, एक दूसरे के अपोजिट हो चुके हैं, जबकि इनको एक होना चाहिए था और ये दोनों ही अपोजिट हो चुके हैं। ठीक है, अब आपसे बोला गया था झूठ, ये क्या बोला गया था वो भी मैं आपको इस वीडियो में आगे बताने वाला हूँ। एक्सपोज वीडियो होने वाली बेसिकली ये सारी चीज़ें मैं आपको इसमें डिटेल में बताने वाला हूँ। और अब आपको आगे क्या करना होगा, किस तरह से अपनी पढ़ाई को करना होगा, वो भी मैं आपको इस वीडियो में आगे बताने वाला हूँ। इसलिए RMPSU के सभी स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो होने वाली है। तो फटाफट वीडियो को लाइक करके और शेयर करके आओ और फिर हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अब मैं यहाँ पर आपको ब्रीफ में और विद एक्सप्लेनेशन सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। इसमें यूनिवर्सिटी में एग्जाम पैटर्न को लेकर चल के रहा है, इन फ्यूचर क्या हो सकता है और अब आपको क्या करना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले हम इस लेटर के थ्रू समझते हैं, जो कि यही सबसे ज़्यादा इशू क्रिएट कर रहा है। ठीक है, तो इसमें देख सकते हो आप लोग, राजा महेंद्र प्रताप सिंह राज्य विश्वविद्यालय शिक्षक संघ रमपुटा। तो काफ़ी स्टूडेंट्स का क्वेश्चन आ रहा था कि सर रमपुटा क्या रहता है। देखो बेसिकली मेरा जो वीडियो बनाने का मकसद होता है वो ये होता है कि आपको सारी चीज़ें बता दूँ, ठीक है, और आपके दिमाग में जितने भी क्वेश्चन क्वेरी हैं वो क्लियर हो जाएँ, ठीक है, और मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू भी रख सकूँ जिसके आधार पर आप लोग आगे कुछ एक्शन वगैरह भी ले सको एक सेफ जोन में होते हुए, ठीक है। तो यहाँ पर रमपुटा क्या है, टीचर यूनियन है एक तरह से, ठीक है, जिसके अंतर्गत शिक्षक लोग आते हैं, ठीक है, प्रोफेसर, शिक्षक वगैरह जो भी पढ़ाते हैं यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय में, ठीक है। तो इस तरह से ये रमपुटा इनको बोला जाता है। और एक होता है यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है, विश्वविद्यालय प्रशासन, ठीक है। तो ये अलग है और टीचर यूनियन अलग है, और इन दोनों में मतभेद अभी चल रहे हैं। इनका तरीका ये नहीं माने और इनका तरीका ये नहीं माने, और लास्ट में आप खुद जज करना कि इन दोनों में से कौन सही है, ठीक है। तो मैं दोनों के साइड बता दूंगा किसने क्या सोचा होगा और इन फ्यूचर क्या होगा, और लास्ट तक खुद जाके आप डिसाइड कर पाओगे कि किसकी गलती है या फिर किसकी गलती नहीं है, या क्या मिसअंडरस्टैंडिंग चल रही है यूनिवर्सिटी में, ठीक है। तो यहाँ पर जो रमपुटा है शिक्षक संघ, इसकी तरफ से एक नोटिस, जो कि यही नोटिस है या फिर लेटर कह लो, ये यूनिवर्सिटी को सेंड किया गया है, और यू-, और यूनिवर्सिटी में मेनली वाइस चांसलर और जो रजिस्ट्रार सर हैं उनको, ठीक है। तो मैंने बता दिया, एक है टीचर यूनियन या फिर शिक्षक संघ और वर्सेस, अ, विश्वविद्यालय प्रशासन, ठीक है। तो इन लोगों ने, क्योंकि ये लोग एफिलेटेड हैं या फिर कनेक्टेड है विश्वविद्यालय से, तो इन लोगों ने एक नोटिस के थ्रू RMPSU university के वाइस चांसलर और रजिस्ट्रार सर को कुछ चीज़ें बताई हैं, ठीक है। वो इस लेटर में मेंशन है जो कि मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो इस लेटर को दिनांक 7/10/2024 को क्रिएट किया गया था और ये लेटर हमारे पास तभी आ गया था, बट मैंने इस पर कोई भी वीडियो वगैरह नहीं बनाई थी क्योंकि आज पेपर कटिंग में ये जो न्यूज़ आई है वो सेमली यही न्यूज़ है, फिर इसलिए मैं अभी ये वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर जो शिक्षक संघ है, ठीक है, जिसको हम रमपुटा बोलते हैं, इसके जो महामंत्री हैं वो हैं डॉक्टर रणवीर सिंह, श्री वार्ष्णेय कॉलेज अलीगढ़ से, रसायन विज्ञान विभाग के, ठीक है। तो इसके जो, जो शिक्षक संघ है, इसके जो महामंत्री कौन है, रणवीर सिंह, श्री वार्ष्णेय कॉलेज से आते हैं वो, ठीक है। और इसके तो अध्यक्ष हैं इसके, वो हैं प्रोफेसर हरीश कुमार शर्मा जी, ठीक है, धर्म समाज कॉलेज से आते हैं अलीगढ़। तो बेसिकली ये जो टीचर यूनियन है, इनका जो मुख्य लोग हैं वो डीएस कॉलेज और श्री वार्ष्णेय कॉलेज अलीगढ़ से आते हैं। बाकी इनके साथ भी काफ़ी लोग हैं जो कि यूनिवर्सिटी से एफिलेटेड कॉलेज से बिलोंग करते हैं, ठीक है, आते हैं। तो यहाँ पर पूरा टीचर यूनियन में डीएस और वार्ष्णेय कॉलेज के टीचर और एफिलेटेड काफ़ी कॉलेज के शिक्षक यहाँ पर आते हैं इस ग्रुप में। और एक तरफ है यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन, मतलब यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय या प्रशासन, ठीक है। तो ये हो गए दो, एक तरह से मैंने पार्ट बता दिए। और इसमें अब क्या हुआ है ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस लेटर को टीचर यूनियन की तरफ से यूनिवर्सिटी सेंड किया गया है, तो इसमें इन्होंने क्या लिखा है वो मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। उससे पहले मैं आपको यहाँ पर चीज़ें ब्रीफ में बता देता हूँ यहाँ पर क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली कुछ नहीं है, यहाँ पर जो यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन है, इनका कहना कुछ अलग है और यहाँ पर जो टीचर यूनियन है, ठीक है, इनका कहना कुछ अलग है। इसी वजह से अभी तक एग्ज़ाम पैटर्न ऑफिशियली क्लियर होने के बाद भी क्लियर नहीं हो पाया है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है समझते हैं इस लेटर के थ्रू। तो यहाँ पर जो टीचर यूनियन है उन्होंने जो नोटिस दिया है उसमें क्या तर्क या फिर क्या चीज़ें बताई हैं वो आप देख लीजिए। दिनांक तीन अक्टूबर की बात चल रही है यहाँ पर, जिस दिन एग्ज़ाम पैटर्न ऑफिशियली डिक्लेयर हुआ था परीक्षा समिति की मीटिंग के आधार पर, ठीक है, ऐसा ऑफिशियल नोटिस में था। और वही मेरे को शौक था कि एक को ही फैसला ले लिया गया है उस लेटर के अनुसार और तीन को मीटिंग में ये फैसला हुआ है। तो कहीं ना कहीं मेरे को अटपटी चीज़ें लग रही थी और रिज़ल्ट आपके सामने है। जैसा मैंने सोचा, जैसा मैं भाप पाता हूँ, सारी चीज़ें एनालाइज कर पाता हूँ, एग्जैक्ट वैसा ही होता है इन फ्यूचर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, दिनांक तीन अक्टूबर 2024 को कुल सचिव परीक्षा नियंत्रक राजा महेंद्र प्रताप सिंह राज्य विश्वविद्यालय अलीगढ़ द्वारा जारी विज्ञप्ति में, जिसमें परीक्षा समिति के निर्णय का हवाला देते हुए सत्र चौबीस पच्चीस विषम सेमेस्टर की सभी स्नातक पाठ्यक्रम की परीक्षाएँ बहुविकल्पीय मतलब ओ एम आर प्रारूप पर कराने के लिए कहा गया। पता ही होगा आप लोगों का महोदय इसे। अब यहाँ से ये लोग मतलब टीचर यूनियन ये यूनिवर्सिटी को बोल रहा है, महोदय इस संबंध में आपसे आपको अवगत कराना है कि परीक्षा समिति की मीटिंग में ऐसा कोई भी निर्णय पारित नहीं हुआ है। तो इन लोगों ने बोल दिया है जो आपने ऑफिशियल नोटिस में जो बोला था, ऑफिशियल नोटिस जो आया था एग्जाम पैटर्न रिगार्डिंग, उसमें ये बोला था कि सेशन तेईस सॉरी चौबीस और पच्चीस की स्नातक कोर्सेज की परीक्षाएँ सभी ऑब्जेक्टिव होंगी और परास्नातक की सब्जेक्टिव होंगी। तो यहाँ पर शिक्षक संघ का कहना है कि ऐसा कोई भी फैसला हुआ ही नहीं था, तो आपने ये बात कह कैसे दी, ठीक है जी। तो यहाँ पर ये चीज़ क्लियर होती है, ठीक है। बल्कि दिनांक, इन्होंने फिर एक लाइन कही है यहाँ पर और काफ़ी कुछ कहा है इस लेटर में कि बल्कि दिनांक पंद्रह सात दो हज़ार चौबीस, दिनांक चौबीस नौ दो हज़ार चौबीस और एक दस चौबीस को हुई परीक्षा समिति की बैठक में सर्वसम्मति के विषम सेमेस्टर की परीक्षाएँ लिखित वर्णात्मक पद्धति पर कराने का निर्णय हुआ था। अब देखो टीचर यूनियन ने क्या बोला है, जो एग्ज़ाम मीटिंग होती है एग्ज़ाम कमेटी की, ठीक है, परीक्षा समिति की जो मीटिंग होती है वो हुई थी एक पंद्रह सात दो हज़ार चौबीस को, पहली मीटिंग हुई थी एग्ज़ाम पैटर्न को लेकर। उसके बाद हुई थी चौबीस नौ दो हज़ार चौबीस को सेकंड मीटिंग हुई थी। उसके बाद हुई थी एक दस दो हज़ार चौबीस को, जो कि बच्चे प्रोटेस्ट कर रहे थे इस दौरान एग्ज़ाम पैटर्न को ऑब्जेक्टिव कराने के चक्कर में, तो यहाँ पर थर्ड मीटिंग हुई थी, ठीक है। और इन तीनों मीटिंग के आधार पर सर्वसम्मति, यहाँ पर लिखा हुआ सर्वसम्मति, मतलब सभी लोग मान गए थे यहाँ पर कि जो आप लोग के एग्ज़ाम है सेशन चौबीस और पच्चीस के और सेमेस्टर के फर्स्ट थर्ड और फिफ्थ के, वो सारे डिस्क्रिप्टेड मोड पर मतलब रिटर्न ही होंगे। इन्होंने ये चीज़ बताई है। फर्स्ट मीटिंग पंद्रह सात दो हज़ार चौबीस, सेकंड मीटिंग चौबीस नौ दो हज़ार चौबीस और थर्ड मीटिंग एक दस दो हज़ार चौबीस को हुई थी, जिसमें ये निर्णय लिया गया था सबकी सहमति से कि आप लोगों का एग्ज़ाम पैटर्न डिस्क्रिप्टेड रहेगा सभी कोर्सेज़ का, ठीक है। तो इन्होंने ये चीज़ बताई है। अब यहाँ पर इसमें आगे क्या है, चलिए देखते हैं और समझते हैं। यहाँ पर अब आगे देखते हैं तो दिनांक एक दस दो हज़ार चौबीस को हुई परीक्षा समिति की आकस्मिक बैठक में, आकस्मिक बैठक हुई थी, ठीक है। समिति के अध्यक्ष माननीय कुलपति प्रोफेसर चंद्रशेखर जी, ठीक है, प्रोफेसर कृष्ण अग्रवाल, और ये काफ़ी सारे नाम यहाँ पर मेंशन है, इनको मैं देखूँगा नहीं, ठीक है। सभी विभाग के ये महामंत्री, ये सारे कुछ है यहाँ पर। इसमें क्या बताया गया आगे देखो, यहाँ पर पूरा शिक्षक संघ उपस्थित रहे। आकस्मिक बैठक जो हुई थी एक अक्टूबर को, ठीक, उसमें सभी परीक्षा समिति के मेंबर सम्मिलित रहे थे और जिनमें सर्वसम्मति से यह निर्णय हुआ था कि विषम सेमेस्टर की परीक्षा लिखित वर्णनात्मक पद्धति पर ही कराई जाएंगी, परंतु उक्त विज्ञप्ति परीक्षा समिति के निर्णय के, ठीक है, सर्व विपरीत है, ठीक है, सर्व विपरीत है, या फिर आप कह सकते हो बिल्कुल इसके अपोजिट है। और इसमें विश्वविद्यालय प्रशासन की कोई मतलब यहाँ पर उन्होंने सीधा सीधा आरोप लगा दिया कि विश्वविद्यालय जो विश्वविद्यालय प्रशासन की कोई ना कोई इसमें फॉल्ट रहा है, क्योंकि जो परीक्षा समिति की मीटिंग हुई थी उसमें डिस्क्रिप्टिव मोड एग्जाम कराने का ऑल कोर्सेज के लिए, चाहे वो यूजी के हो चाहे पीजी के हो, उसमें डिस्क्रिप्टिव मोड की बात हो गई थी। और जो नोटिस तीन अक्टूबर को यूनिवर्सिटी ने डिक्लेयर किया है उसमें ये बता दिया कि मतलब एग्जाम पैटर्न यूजी कोर्सेज का क्या रहेगा, ऑब्जेक्टिव रहेगा, और PG Courses का सब्जेक्टिव रहेगा। और इसका भी तर्क मैं आपको आगे इस वीडियो में दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर शिक्षक यूनियन ने बोला है कि जब पहले बात हो चुकी थी, ठीक है, और मीटिंग में ऐसा कोई भी फैसला नहीं लिया गया था कि लिखित परीक्षा होगी, वर्णनात्मक परीक्षा होगी, यही फैसला लिया गया था। और यहाँ पर टीचर समूह ने आरोप लगाया है यूनिवर्सिटी के ऊपर कि सर आपने इस तरह का नोटिस जारी करके मतलब क्यों बताया क्या एग्ज़ाम पैटर्न यूजी कोर्सेज़ का ऑब्जेक्टिव रहेगा और PG Courses का सब्जेक्टिव रहेगा, जबकि परीक्षा समिति की बैठक में सबकी सर्वसम्मति से फैसला हुआ था कि एग्ज़ाम सभी कोर्सेज़ के लिए रिटन ही होंगे, सब्जेक्टिव भी रहेगा, डिस्क्रिप्टिव भी रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये बात बताई गई है शिक्षक संघ की तरफ से। और इसमें जो सहारा दे रखा है, अतः Raja Mahendra Pratap Singh University Aligarh शिक्षक संघ अलीगढ़ उक्त विज्ञप्ति का पुरजोर विरोध करता है। मतलब जो टीचर यूनियन है वो यूनिवर्सिटी प्रशासन का ऑफिशियल लेटर जो आया था एग्जाम पैटर्न रिगार्डिंग, उसका पुरजोर विरोध करता है और शिक्षक एवं छात्र हित में, और इन्होंने ये भी बोला है शिक्षक एवं छात्र हित में सेमेस्टर परीक्षा को लिखित वर्णनात्मक पद्धति से कराए जाने की मांग करता है। मतलब टीचर यूनियन आप लोगों के सभी कोर्सेज का एग्जाम पैटर्न सब्जेक्टिव या फिर रिटन मोड में कराने की मांग करता है यूनिवर्सिटी से, ठीक है। याद रखना ये वाली चीज़, यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें अभी आगे क्लियर करूँगा मैं, ठीक है। अन्यथा, अन्यथा की स्थिति में Raja Mahendra Pratap Singh राज्य विश्वविद्यालय अलीगढ़ से संबंध समस्त अनुदानित महाविद्यालयों के सभी शिक्षक वरिष्ठ वस्तुनिष्ठ परीक्षा संबंधी प्रश्न पत्र बनाने एवं मॉडरेशन करने सहित विश्वविद्यालय के अन्य समस्त कार्यों में बिल्कुल भी सहयोग नहीं देंगे। और टीचर यूनियन ने ये बोला है अगर आप लोगों ने एग्ज़ाम पैटर्न सब्जेक्टिव नहीं किया, ठीक है। तो हम लोग कोई भी विश्वविद्यालय के काम में मदद नहीं करेंगे आप लोगों की, ना ही क्वेश्चन पेपर बनाने में ऑब्जेक्टिव और ना ही उनको चेंजेस करने में या फिर कुछ भी करने में कोई मदद नहीं करेंगे। और ज़्यादा होगी तो 21 अक्टूबर को जो दीक्षांत समारोह होगा उसका भी हम बहिष्कार करेंगे, उसमें भी कोई भी टीचर यूनियन से नहीं शामिल होगा विश्वविद्यालय में, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियर हुई ऑफिशियल लेटर के थ्रू, और इस लेटर को सात दस दो हज़ार चौबीस को क्रिएट किया गया था, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अब मैं यहाँ पर आपको बताना स्टार्ट करता हूँ। तो देखो, अब मैं यहाँ पर तीन अक्टूबर का बताता हूँ, और अब वीडियो को स्किप मत करना, अब समझना। यहाँ पर लास्टली मैं बता रहा हूँ बहुत अच्छी तरीके से, ठीक है। अब तीन अक्टूबर को जो नोटिस आया था वाइस चांसलर या फिर यूनिवर्सिटी प्रशासन की तरफ से लेटर इशू किया गया था, जिसमें था कि यूजी कोर्सेज का एग्जाम पैटर्न सब्जेक्टिव नहीं ऑब्जेक्टिव रहेगा, और पीजी कोर्सेज का एग्जाम पैटर्न सब्जेक्टिव रहेगा, डिस्क्रिप्टिव मोड पर रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ था, उस दौरान बच्चे प्रोटेस्ट कर रहे थे एग्जाम पैटर्न ऑब्जेक्टिव कराने की मांग को लेकर, ठीक है। अब इनको क्या देखा, अब इनको देखा कि एक तरफ तो बच्चे प्रोटेस्ट कर रहे हैं और एक तरफ इनके जो समिति के लोग हैं वही कह रहे हैं कि एग्ज़ाम पैटर्न ऑब्जेक्टिव नहीं होगा, सब्जेक्टिव ही कराना होगा, ठीक है। तो अब इनके पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, इनके पास आ, सारी ताकत है, पावर है, है ना, क्योंकि ये यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हैं। बट यहाँ पर इन लोगों ने दो चीज़ें देखी, एक तो स्टूडेंट्स को देखा जो कि यहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं एग्जाम पैटर्न ऑब्जेक्टिव को लेकर, और यहाँ पर उन्होंने एक जगह देखा कि भाई टीचर जो हमारा संघ है वो पुरजोर विरोध कर रहा है एग्जाम पैटर्न ऑब्जेक्टिव रखने पर। तो यहाँ पर इन्होंने क्या करा, यहाँ पर इन्होंने फिफ्टी परसेंट इनको सहूलियत दे दी और फिफ्टी परसेंट इनको दे दी, मतलब कुछ बात इनकी मान ली और कुछ बात इनकी मान ली, और जो फाइनल ये जो कंक्लूजन पे पहुँचे, अब ये भी क्या करें, ये फाइनल कंक्लूजन में पहुँचे कि जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो ज़्यादातर यूजी वाले बच्चे हैं, जिसमें से मोस्टली बी एल एल बी वाले हैं या एल एल बी वाले हैं, ठीक है। तो इन सभी का एग्जाम पैटर्न इन लोगों ने बच्चों के आधार पर ऑब्जेक्टिव कर दिया। ये वाइस चांसलर जी ने करा क्योंकि इन्हीं के पास सारी ताकतें होती हैं, ठीक है। और उसके बाद जो पीजी कोर्सेज हैं, तो यहाँ पर मतलब वाइस चांसलर जी ने यहाँ पर शिक्षक संघ की बात रख ली कि भाई पीजी कोर्सेज का हम सब्जेक्टिव करा देंगे। बट इनका सोचना कहीं तक ठीक भी था, बट बच्चों के परसेप्टिव से ये चीज़ें गलत थी, क्योंकि यहाँ पर फिर भेदभाव नज़र आता है, ठीक है। तो ये भी क्या करते हैं, क्योंकि इनकी तरफ तो लोड है ना, एक तरफ इनके टीचर यूनियन का इन पे लोड है और एक तरफ बच्चों के प्रोटेस्ट का, ठीक है। अगर ये दोबारा से बोल देते नहीं सभी का एग्जाम पैटर्न सब्जेक्टिव होगा, बच्चे फिर से पहुँच जाते प्रोटेस्ट करने, ठीक है। तो यहाँ पर ये तो फंसे हुए हैं बीच में, ठीक है। तो वही मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ पर जो यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन है इन्होंने एग्ज़ाम पैटर्न ऑब्जेक्टिव कराने का सोच लिया था, बट यहाँ पर अब जो विरोध चल रहा है वो टीचर यूनियन की तरफ से चल रहा है, ठीक है। ये चीज़ भी क्लियर हुई आप लोगों की। तो यहाँ पर जो वाइस चांसलर जी हैं उन्होंने शिक्षक संघ को भी खुश कर दिया, आधा निर्णय लेके कि पीजी कोर्सेज का एग्जाम पैटर्न सब्जेक्टिव रहेगा और यूजी कोर्सेज का ऑब्जेक्टिव, और यहाँ पर बच्चों को भी खुश कर दिया। बट यहाँ पर कहीं ना कहीं ये जो फैसला था जल्दबाजी में लिया गया था बिना सोचे समझे, तो कहीं ना कहीं ये गलत था, क्योंकि बच्चों में भेदभाव का भाव उत्पन्न होना था इस डिसीजन के बाद, ठीक है। और जो कि हुआ भी।
ऑब्जेक्टिव जिसका हो रहा है वो तो खुश है, बट जो बच्चे सब्जेक्टिव मोड पर देंगे उनको कहीं ना कहीं अजीब सा फील हो रहा है कि भाई हमारे हमारे साथ क्यों ऐसा, एटलीस्ट हमारे पास तो मॉडल बुक्स वगैरह कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पर ये पूरा मसला हुआ है यूनिवर्सिटी में, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, देखने वाली बात ये है कि अब यूनिवर्सिटी में आगे होता क्या है, क्योंकि यहाँ पर यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन का जो टीचर यूनियन है वो बिल्कुल विरोध कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पर जो यूनिवर्सिटी प्रशासन है ये तो एमसीक्यू एग्ज़ाम पैटर्न कराना चाहता है, बट यहाँ पर जो टीचर यूनियन है या फिर शिक्षक संघ है ये बिल्कुल पक्ष में नहीं है एग्ज़ाम पैटर्न ऑब्जेक्टिव को कराने के चक्कर में। यही पेज फंसा हुआ है और इसलिए चीज़ें क्लियर नहीं हो पा रही। और यहाँ पर इन सभी से कहना चाहूँगा कि आप लोग इतने बड़े लोग हो, इतने समझदार हो, इतने क्वालिफाइड हो, बट यहाँ पर आप इन सब चीज़ों में पड़े रहे हो, या तो आप लोग एक और बार ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम पैटर्न करा दो, ठीक है। अब देखो अब तक होता आया है तो I suggest कि आप लोग एक बार और करा दो Odd Semester का, तो उससे क्या ही हो जाएगा, ठीक है। आप लोगों का भी थोड़ा सा लोड है, बर्डन है, वो कम हो जाएगा। और ऐसा ही शायद यूनिवर्सिटी प्रशासन ने भी सोचा। बट यहाँ पर जो शिक्षक संघ है, अगर आप लोग कोई मेरी वीडियो देख रहे हो तो देखो आप लोगों को भी थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना होगा। और मैं मानता हूँ यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम ऑब्जेक्टिव नहीं होते, बट जिस तरह से यूनिवर्सिटी बनी है, जितनी जल्दी में बनी है, सारी चीज़ें उलट उलट पुलट हो चुकी हैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है आपस में मीटिंग करें दोबारा से, ठीक है, उसमें दोबारा से फैसला लें, ठीक है, और बच्चों का पक्ष का भी सोचें और एक एजुकेशन जो क्वालिटी है उसका भी सोचें, ठीक है। तो मैं आप सभी से ये कहना चाहूँगा कि आप लोग कुछ ऐसा बीच में फार्मूला लाइए, या फिर एक बच्चे को कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा एग्जाम पैटर्न ऑब्जेक्टिव को लेकर, या फिर एक बच्चे को कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा एग्जाम पैटर्न सब्जेक्टिव को लेकर। तो देखो जो भी डिसीजन हो जल्दी लो, क्योंकि यहाँ पर बच्चों के पास बेसिकली एक महीने का टाइम है और आप लोग एग्ज़ाम टाइम पर लेते हो, ठीक है। तो बच्चे यहाँ पर पिस कौन रहा है, यहाँ पर बच्चा ही पिस रहा है। आपने एक तरफ से बोल दिया शिक्षक यूनियन ने कि सर एग्ज़ाम पैटर्न सब्जेक्टिव कराओ वरना हम लोग पार्टिसिपेट ही नहीं करेंगे किसी चीज़ में, ठीक है। अब यहाँ पर बच्चों का क्या, ठीक है, आपने तो ये मतलब ये कोई तरीका थोड़ी है मेरी, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से, आपने एकदम ऐसे हाथ खड़े कर लिए, आपको बात करनी चाहिए, है ना, एटलीस्ट अब क्या ही बोलूँ मैं यहाँ पर, किसको सही बताऊँ किसको गलत ठहराऊँ, ठीक है। तो यहाँ पर वही है कि मिसअंडरस्टैंडिंग है, तो जल्द से जल्द आप लोग क्लियर करें और इन बच्चों का थोड़ा सा सोचें, ठीक है, क्योंकि बच्चे अभी तक एक्चुअल ये है कि बच्चे पढ़ाई नहीं कर पा रहे सर, एग्ज़ाम पैटर्न अभी तक क्लियर ही नहीं है, आप लोगों के आपसी मसले ही चल रहे हैं अभी तक, ठीक है। और इन बच्चों को क्या कसूर, कभी कहते हैं कभी डिस्क्रिप्टेड है तो बच्चे सब्जेक्टिव मोड में पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं, कभी बोल देते हो आप लोग का एग्जाम पैटर्न ऑब्जेक्टिव होगा तो फिर बच्चे इधर शिफ्ट होते हैं। तो बच्चों के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, ठीक है। जो बच्चे गवर्नमेंट कॉलेज से या फिर अच्छे इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूट से वो तो कर ले जाएंगे, बट जो बच्चे लोकल एरिया से पढ़ते हैं आपको वो सब पता ही होगा, है ना, ग्राउंड पे क्या होता है, तो इन बच्चों का क्या है ना। तो थोड़ा सा ख्याल रखिए और आप सभी से निवेदन करना चाहूँगा कि जो भी मतभेद हैं आपसी वो जल्द से जल्द सुलझाइए, मीटिंग करिए, ठीक है, जिससे कि यहाँ पर पेपर वगैरह में भी एक महीना बचा है तो बच्चे पढ़ाई अपनी कर पाएँ।
ठीक है। तो बस यही कहना है कि आप सभी स्टूडेंट्स ये वीडियो को शेयर कर देना जिससे कि ये वीडियो आगे तक पहुँचे और यहाँ पर शायद कोई भी इस वीडियो को देखकर अपने पॉइंट ऑफ व्यू में या फिर अपने विचारों में परिवर्तन ला सके, ठीक है। और मैं तो वही कहूँगा कि देखो बच्चे अब तक हो गए परेशान, अब यहाँ पर तो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू पूछोगे ना, मेरा पी ओ वी पूछोगे तो यहाँ पर ये है, देखो आप लोग एग्ज़ाम नवंबर लास्ट से स्टार्ट कर दोगे, ठीक है, और बच्चे अभी तक बहुत कंफ्यूज हो चुके, ना ही बच्चों के पास बुक्स हैं और ना ही मॉडल पेपर है, स्पेशली PG Courses वालों के पास। तो यहाँ पर I suggest, अगर आप मेरी मानो तो ऑब्जेक्टिव एग्जाम पैटर्न सभी का कर दो इस बार का, और यहाँ पर सख्ती से आदेश कर दो कि जो नेक्स्ट टाइम एग्जाम पैटर्न रहेगा वो ऑब्जेक्टिव ही रहेगा और कोई भी प्रोटेस्ट करेगा वो मान्य नहीं होगा। सिंपल इसमें यही है। बट इस बार का एग्ज़ाम जो आपको होने वाले हैं नवंबर से दिसंबर के बीच में, एक तो लेट हो गए, लेट होंगे नहीं आप लोग एग्जैक्ट टाइम पर लोगे, ठीक है, बट बच्चे पढ़ने में लेट हो गए, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं ऑब्जेक्टिव करा लोगे तो बच्चे पास, इन बच्चों की पास होने की संभावना ज़्यादा है, अन्यथा ये काफ़ी रिजल्ट इस बार का बहुत ज़्यादा ख़राब रहने वाला है। मानसिक तौर पर परेशान हैं बच्चे, ठीक है, पढ़ें तो पढ़े क्या, लिखे तो लिखे क्या, वो वाला सीन है, ठीक है। तो यहाँ पर आप सभी से कहना चाहूँगा, अगर कोई भी मेरी वीडियो देख रहा है ये यूनिवर्सिटी या फिर यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड कोई भी शिक्षक संघ वाला या फिर यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय प्रशासन वाला, तो आप सभी से कहना चाहूँगा, देखो Odd Semester का एग्ज़ाम पैटर्न अब आप लोग ऑब्जेक्टिव कर दें ऑफिशियली और आपस में सुलह कर लें, ठीक है, जिससे कि बच्चे अपनी एक महीने में पढ़ाई कर पाएंगे और अपना रिजल्ट को बेहतर बना पाएंगे। अदरवाइज़ अगर ऐसे ही आपस में मतभेद चलते रहे तो इसमें सीधे जो परेशान होंगे वो होंगे छात्र, जो कि इस यूनिवर्सिटी से कनेक्टेड हैं, पढ़े रहे हैं, एनरोल्ड हैं, ठीक है। तो आप सभी से कहना चाहूँगा कि किसी ना किसी एक को कॉम्प्रोमाइज़ करना होगा और वो जल्द से जल्द करिए, थोड़ा सा परिवर्तन लाइए अपनी सोच में भी, ठीक है, जिससे कि बच्चों का भला हो। और Odd Semester का एग्ज़ाम पैटर्न, Odd Semester का जो कि अभी, अभी आपके एग्ज़ाम नवंबर से दिसंबर, दिसंबर के बीच होने वाले, इनका एग्ज़ाम पैटर्न ऑब्जेक्टिव कर दें, बट नेक्स्ट टाइम का एग्ज़ाम पैटर्न आप लोग रिटर्न की सख्ती से बोल दें, रिटर्न ही होगा, सब्जेक्टिव होगा, और तब फिर किसी भी प्रोटेस्ट को मान्य नहीं करार किया जाएगा, ठीक है। मतलब कोई भी प्रोटेस्ट करेगा वो वैलिड नहीं होगा, फिर कितना भी करते रहो नेक्स्ट टाइम या फिर नेक्स्ट ईयर इवन सेमेस्टर की परीक्षाएं सब्जेक्टिव मोड पर होंगी, ये आप क्लियर कर दो, क्योंकि यही सेम चीज़ आप डी वी आर यू की फॉलो कर रहे हो तो उनको ही फॉलो करो। फिर नेक्स्ट ईयर का उन्होंने भी क्लियर, क्लियरली बोल दिया है कि न-, जो नेक्स्ट ईयर का पैटर्न रहेगा किसी भी सेमेस्टर का हो वो सब सब्जेक्टिव ही रहेगा। तो ऐसा ही नोटिस आप लोग भी डिक्लेयर कर सकते हो। तो बस कंक्लूजन यही है कि आपस में जो मतभेद हैं उसको सॉल्व करिए, सुलझाइए, ठीक है, उसके आधार पर एक मीटिंग करिए, उसके बाद यहाँ पर सभी का एग्जाम पैटर्न ऑब्जेक्टिव कर दे दिए इस बार का, चाहे वो यूजी कोर्सेज़ का हो चाहे वो PG Courses का हो, लास्ट टाइम कर दीजिए और सख्ती से बता दीजिए नेक्स्ट टाइम कोई भी प्रोटेस्ट नहीं चलेगा, नेक्स्ट टाइम का जो एग्ज़ाम पैटर्न है वो सब्जेक्टिव ही रहेगा। तो बस यही मेरा कहना था। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना आप सभी स्टूडेंट्स, ठीक है, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना।
ठीक है। और मुझसे अगर जुड़ना चाहते हैं तो Instagram पर मेरे को फॉलो करके मैसेज कर सकते हो, या फिर वहाँ पर मेरे को मेरे साथ जुड़ सकते हो। वहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें मैं सॉल्व या फिर डेली अपडेट करता रहता हूँ, चाहे आप लोगों की यूनिवर्सिटी की अपडेट हो, चाहे किसी भी देश में यूनिवर्सिटी की या फिर अदर कोई भी अपडेट है जॉब वगैरह की, वो सारी मैं वहाँ पर Instagram पर अपडेट करता रहता हूँ। तो आप लोग अगर चाहते हो मेरे से जुड़ना Instagram पर तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाकर हमसे जुड़ जाइए, ठीक है। और टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिए इस पेपर कटिंग या फिर ये ऑफिशियल लेटर को प्राप्त करने के लिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए टेक केयर, बाय। तो यहाँ पर मैं लास्टली एक चीज़ बताना भूल गया कि जो बच्चे पूछ रहे हैं कि सर अब हम किस तरह से पढ़ाई करें, ये क्लियर नहीं हो पा रहा। तो गाइज़ अभी मैं आपको बता दूं, देखो आप लोगों के पास मॉडल पेपर है सब्जेक्टिव, ठीक है, तो इन्हीं के आधार पर आप लोग प्रिपरेशन करो, थ्योरी वगैरह पढ़ो, क्योंकि सब्जेक्टिव के बाद आप लोग ऑब्जेक्टिव एग्जाम पैटर्न ही रहता है, तो आप लोग अच्छा करके आओगे। बट ओनली अभी ऑब्जेक्टिव से ही तैयारी कर रहे हो तो फिर आप लोग सब्जेक्टिव एग्जाम पैटर्न हुआ होता है या फिर हो गया मान के चलो, तो आप लोग कुछ नहीं कर पाओगे वहाँ पर। तो I suggest कि आपने सब्जेक्टिव मॉडल पेपर पढ़िए, थ्योरी पढ़िए, कंसेप्ट को क्लियर कीजिए, क्योंकि वहाँ के बाद आप ऑब्जेक्टिव पर स्विच हो सकते हो, बट ऑब्जेक्टिव पढ़ने के बाद आप लोग सब्जेक्टिव पर कभी स्विच नहीं हो सकते। तो मेरी मानो तो फ़िलहाल आप लोग थ्योरी वगैरह पर ध्यान दीजिए, ठीक है, क्योंकि एमसीक्यू वाले जो मॉडल पेपर है उनसे तो आप दस पंद्रह दिन में भी तैयारी कर लोगे लास्ट के, ठीक है, बट सब्जेक्टिव वाले की पॉसिबल नहीं है, इसलिए थोड़ा सब्जेक्टिव पर अभी थोड़ा ध्यान बनाए रखिए, क्योंकि यूनिवर्सिटी में कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो बस यही था वीडियो में, टेक केयर, बाय।